तैंतालीस हज़ार रुपये की spelling क्या होती है और तैंतालीस हज़ार रुपये को चेक पर लिखने का सही तरीका क्या है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। चेक भरते समय सबसे ऊपर आप कोने पर इस तरीके से account payee लिख सकते हैं, जैसे हमने आपकी स्क्रीन पर आपको लिख कर दिखाया है। उसके नीचे जहाँ पर हमने आपको एबीसी नेम लिखा है, वहाँ पर आप उस व्यक्ति का नाम या फर्म का नाम लिख सकते हैं जिसके नाम से आप चेक बना रहे हैं। उसके नीचे आप इस तरीके से forty three thousand rupees only लिख सकते हैं और इसकी spelling होती है F O R T Y forty T H R double E three T H O U S A N D thousand R U P W S rupees O N L Y only. नीचे आपको हिंदी में तैंतालीस हज़ार रुपये मात्र लिखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हिंदी या English में से किसी एक भाषा का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो बॉक्स बना हुआ रहता है राइट हैंड की तरफ, उसमें आप इस तरीके से तैंतालीस हज़ार जो है अंकों में लिख देंगे, यानी कि तैंतालीस के बाद आप तीन ज़ीरो लगा देंगे, जिससे ये इस तरीके से तैंतालीस हज़ार बन जाएगा और नीचे आप सिग्नेचर कर देंगे जहाँ पर सिग्नेचर की जगह रहती है। ऐसी ही और वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और अगर आपको हमारा ये प्रयास पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें। आपके लाइक हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं।